स्वागत है दोस्तों आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने OPPO Find 5 या फिर किसी भी ओप्पो मोबाइल में screenshot कैसे ले सकते हैं, चाहे वो आपका शॉर्ट screenshot हो या फिर Long screenshot हो, कैसे आप ले सकते हैं, इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा। तो वीडियो के साथ बने रहिए, साथ ही साथ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो दोस्तों यहाँ पे देखिए, यदि आप किसी भी ओप्पो फ़ोन चलाते हैं तो यहाँ पे हर ओप्पो फ़ोन में एक ही तरीके से screenshot लिया जाता है, ठीक है। सबसे पहला दो स्टेप बताऊंगा मैं आपको। सबसे पहला तो यहाँ पे आपको पावर बटन दिखाई देगा और यहाँ पे एक आपको वॉल्यूम डाउन बटन दिखाई देगा। हो सकता है कि यही साइड में आपको दोनों दिखाई दे, तो आपको क्या करना है, पावर बटन और वॉल्यूम डाउन बटन को एक साथ में आपको प्रेस करना है ऐसे। तो जैसे कि आप देख सकते हो, जैसे ही मैंने ये दोनों एक साथ प्रेस किया, यहाँ पे मुझे screenshot आ चुका है। अभी दूसरा तरीका है, आपको ये जो आपका फिंगर है, तीनों फिंगर को आपको यहाँ पे प्रेस करना है, होल्ड करना है और नीचे की ओर तानना है, ठीक है। तो नीचे की ओर लाने के साथ साथ नीचे की ओर स्वाइप करना है तो आपका screenshot बन जाएगा। अभी Long screenshot के बारे में बात करते हैं। Long screenshot कैसे लिया जाता है। सपोज़ कि यहाँ पे मैंने कुछ भी सर्च कर लिया, मैंने यहाँ पे गूगल पे मैंने यूट्यूब सर्च कर लिया। अभी आपको यहाँ पे volume down button, power button दोनों एक साथ करके आप screenshot ले सकते हैं और यहाँ पे नीचे Long screenshot पे क्लिक कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आप ये तीनों उंगली से कर लीजिए और यहाँ पे Long screenshot दिखाई दे रहा है, यहाँ पे क्लिक कीजिएगा। उसके बाद आपको क्या करना है, सिंपली यहाँ पे, यहाँ पे आपको अभी आपको सिंपली कहाँ तक आपको screenshot लेना है वहाँ तक आप चले जाइए, ठीक है। कहाँ तक लेना है वहाँ तक आपको जाना है और ध्यान रहे कि आपको धीरे धीरे करना है, नहीं तो आपका क्वालिटी जो रहेगा वो ब्लर हो जाएगा, ठीक है। तो आपको ये करना है और ये करने के बाद में नीचे आपको कहाँ तक लेना है उतना तक लीजिए और डन कर दीजिए। तो ये डन करने के बाद में आपका screenshot यहाँ पे सेव हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हो काफ़ी बढ़िया क्वालिटी में जो है यहाँ पे screenshot बन चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप किसी भी ओप्पो फ़ोन पे Long screenshot और screenshot ले सकते हो। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.